Seema Haider.
Seema Haider.
Seema Haider एक नाम जिसने मचा रखा है india और pakistan दोनों जगह तहलका। seema haider वो लेडी है जो अपने चार बच्चों के साथ pakistan से कई कंट्रीज क्रॉस करके india आ गई थी और सपोजिटली pubg गेम के थ्रू मिले अपने दोस्त sachin meena के साथ रहने लगी। seema haider के हाव भाव, उनका बोलचाल और भाषा देखकर कई सवाल उठ रहे हैं कि आखिर seema haider क्या एक जासूस है? क्या seema haider एक कॉमन लेडी है जो अपने लव के लिए इतने बॉर्डर्स क्रॉस करके आ गई? तो आइए इस केस के बारे में पूरी डिटेल्स जानते हैं। मैं हूं सुधांशु और आप देख रहे हैं ClarityCast. seema haider एक लेडी जो बेसिकली pakistan के karachi की रहने वाली है, अपने चार बच्चों के साथ pakistan से भागकर india के greater noida आ गई और अपने नए पार्टनर sachin meena के साथ रहने लगी। न्यूज सोर्सेज के मुताबिक सचिन और seema haider की दोस्ती pubg गेम के जरिए हुई थी। सीमा के पहले पति का नाम गुलाम हैदर है जो karachi से है। वहीं seema haider जो कि ओरिजिनली बलोच रिंद ट्राइब से बिलोंग करती हैं। नॉर्मली इस ट्राइब के लोग अपनी ही कम्युनिटी में शादी करते हैं, पर सीमा ने ऐसा नहीं किया। उसने गुलाम के साथ भी लव मैरिज ही की थी और उसके चार बच्चे भी हुए। कुछ साल से गुलाम हैदर पैसे कमाने के लिए सऊदी अरब चला गया था, जहां वो मजदूरी करता था। साल दो हज़ार उन्नीस में सीमा और सचिन की बात शुरू होने लगी थी और उसके बाद ही सीमा को गुलाम की जगह सचिन से प्यार हो गया। अब तमाम प्रॉब्लम्स के बावजूद सीमा सचिन के साथ रहना चाहती थी। pakistan में इस तरह के रिश्ते रखने की बात पर खुलेआम मर्डर्स हो जाते हैं, शायद इसीलिए सीमा ने यह बात सबसे छुपाए रखी। pakistan में रहने वाले सीमा के परिचित बताते हैं कि सीमा पहले ऐसी नहीं थी। जो लेडी कभी घर के बाहर भी ज्यादा नहीं दिखती थी, उसने pubg गेम के थ्रू मिले अपने दोस्त के साथ रहने के लिए इतना बड़ा स्टेप उठा लिया। seema haider ने पुलिस को बताया कि pakistan और india के बीच चल रहे टेंशन्स के कारण यहां का वीजा मिलना मुश्किल होता है, इसलिए सीमा ने नेपाल का टूरिस्ट वीजा लिया। दस मार्च को सीमा शारजा होते हुए नेपाल के काठमांडू पहुंची थी, जहां सचिन भी आया हुआ था। दोनों ने काठमांडू में एक होटल लिया था और वहां सात दिन तक रुके थे। इसके बाद सीमा वापस pakistan चली आई थी। दो महीने बाद फिर से सीमा ने नेपाल का वीजा लिया, पर इस बार वो अकेली नहीं थी, उसके चार बच्चे भी इस बार उसके साथ थे। और वहीं सचिन नेपाल में नहीं बल्कि greater noida में अपने घर पर था। इस बार seema haider ने बॉर्डर क्रॉस करके india आने का प्लान बनाया हुआ था। उसने काठमांडू से पोखरा के लिए गाड़ी बुक की और फिर बस से सुनौली बॉर्डर क्रॉस करते हुए india आ गई। पोखरा से दिल्ली की बस के लिए उसने पंद्रह हजार नेपाली रुपए भी खर्च किए थे। तेरह जुलाई को सीमा और उसके चार बच्चे यमुना एक्सप्रेसवे के फलैदा कट पे उतर गए, जहां सचिन पहले से मौजूद था। इसके बाद वो सीमा और बच्चों को लेकर greater noida के rabupura में अपने मकान पर ले गया। तीन दिन बाद उसने अपने फादर को इस बारे में बताया और बाद में उनकी मुलाकात सीमा से भी करवाई। पड़ोसियों को भी सीमा पर शक नहीं हुआ, क्योंकि सीमा ने अपना हुलिया एक नॉर्मल शादीशुदा लेडी जैसा बना लिया। मांग में सिंदूर और साड़ी में रहने वाली सीमा को देखकर किसी को शक ही नहीं हुआ कि वो pakistan से आई एक मुस्लिम महिला है। पड़ोसियों के मुताबिक सचिन की बहन और पिता भी सचिन के घर आकर सीमा से मिले थे और उन्हें साड़ी भी गिफ्ट की थी। मामला तब फंसा जब सीमा और सचिन ने कोर्ट मैरिज करने की कोशिश की। सीमा अपने डॉक्यूमेंट्स को लेकर जब कोर्ट पहुंची तब उसके पाकिस्तानी होने की बात सामने आई इसके तुरंत बाद सचिन और सीमा फरार हो गए और तभी पुलिस भी एक्शन में आई। सचिन और सीमा को गिरफ्तार कर लिया गया। इसके बाद कोर्ट ने उन्हें एक शर्त पर बेल दी कि वो अपना पता नहीं बदलेंगे और देश छोड़कर नहीं जाएंगे। इस बीच इंडियन मीडिया भी इस केस के पीछे हाथ धोकर पड़ गया। सीमा के इंटरव्यू होने लगे, लाइव टीवी पर उन्हें कवरेज भी दी जाने लगी और यहीं कई सवाल भी उठने लगे। क्या seema haider पाकिस्तानी जासूस है? क्या उसके तार किसी अन्य खुफिया एजेंसी से जुड़े हैं? उसके बाद सीमा और सचिन को ए टी एस ने भी हिरासत में लिया, जहां यह पता चला कि सीमा के चाचा और भाई पाकिस्तानी सेना से जुड़े रहे हैं। सीमा का भाई आज भी pakistan आर्मी में काम करता है। सीमा ने अपनी जान बचाने के लिए प्रेसिडेंट मुर्मू से भी अपील की कि अगर उसे pakistan वापस भेजा गया तो उसकी जान को खतरा है। और इसके बाद ये सवाल और भी गहरे होने लगे हैं। वैसे आपको क्या लगता है, क्या सीमा सच में कोई जासूस है या केवल अपने प्रेमी के साथ रहने के लिए देश छोड़कर आई है? हमें कमेंट्स में बताइए।